नगर के वाड क्रमंग चार की अक्षरधाम और जाट कॉलोनी जिसमें ही नगर पाली का अध्यक्षुताश फ्रीमती मंजुला राकेश पाटिदार का निवास है लेकिन इसके बावजूत इस वाड में गंदिकी की भरमार है जाट और अक्षरधाम कॉलोनी की गलियों में नि पायम अमल कराना भूल गई है वाड वासियों ने बताया कि वाड में ज्यादतर पॉश कॉलोनी है यहां खाली प्लाटों में गंदिकी की समस्या मुख्य है दोनों कॉलोनी में खाली प्लाटों में गंदिकी से परिशानी है लेकिन इन प्लाट मालिकों को ना तो नोटिस दिये गए हैं और ना ही सफाई कराई जा रही है यदि कॉलोनी में जगा जगा कच्रा पेटी रखवा दी जाए तो यह समस्या काफी हद तक खत्म ही हो जाएगी लेकिन नगर परिशद इस तरफ ध्यान नहीं दे रही है जबकि यह नगर की सबसे ज़्यादा पॉश कॉलोनी है यहां नगर के कई गणमा निनागरिक रहते हैं वहीं कॉलोनी की गलियों में रूजाना साफ सफाई नहीं होने से यह समस्या बनी हुई है जिससे वाड में जगा जगा गंदिगी के ठेर लगे हैं साथ ही खाली प्लोटों में बड़ी तादाद में पानी जमा हो रहा है जिसमें मच्छ और और गंदिगी पनप रही है जिस पर जवाबदारों द्वारा वाड में बिलकुल ध्यान नहीं दिया जा रहा है वाड में केवल गंदिगी ही मुख्य समस्या है लेकिन इसके बाद भी नगर परिशद वाडवासियों को इस समस्या से मुक्ती नहीं दिल गलियों में नाली की सफाई भी नहीं कराई जा रही है वहीं आपको बता दें कि दो से तीन इस्थानों पर गहरे गंदे दूशित पानी का जल जमाव भरा हुआ है इसके पास ही एक नजी स्कूल भी मौजूद है जिसमें कभी भी कोई जनहानी होने से भी इंकार नहीं किया जा सकता है पूरा गंदगी विए डाबरा भरा हुआ है सब्सक्राइब करना है आप बोलते हैं कि आप खुल कपड़े क्वेन होई है पर बच्चों का ज्यान रखो तो आप भी आपका भी फर्ज है कि आप छिड़काव टाइम पर करें डेंगु की जो दवई आती है उतका चिड़का आप तो पर रखने हैं आप पर आप परियें टाइम एट के लिए मध्री प्रदेश की अंजर से रोहित मंडलोई की रेपोर्ट झाल को से जो आप है झाल कि आप हैं आप हैं रिक पर घज कि अजिया कि आते कि आप पर भी आप एटेश की अंजर से आते हैं